नमस्कार friends, welcome to Dronacharya education. Friends देखिए, Indira Gandhi national tribal university की तरफ से ओपन काउंसलिंग को लेकर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। दोस्तों यहाँ पर जो कि आपका Meritlist डिक्लेयर हो चुका है ओपन काउंसलिंग का, जो कि थर्टी नवंबर में ओपन काउंसलिंग हुआ था पीजी प्रोग्राम के लिए। यूजी प्रोग्राम का भी यहाँ पर आपका आ चुका है। दोस्तों यहाँ पर आप official website में एडमिशन सेक्शन में यहाँ पर आपको जाना होगा। एक दिसंबर का अपडेट है, PG provisional selection list of the candidates through open counselling, जो कि थर्टी नवंबर में ये आपका हुआ था। जो भी स्टूडेंट्स यहाँ पर सिलेक्टेड हुए हैं, यहाँ पर आपको पेमेंट करना होगा। दो दिसंबर से लेकर फाइव दिसंबर इसका लास्ट डेट रहेगा। जो भी स्टूडेंट्स यहाँ पर सिलेक्टेड होंगे, यहाँ पर जो कि आपको यूनिवर्सिटी में भी जाना होगा, जैसे कि सिक्स दिसंबर इसका लास्ट डेट रहेगा। आप यहाँ पर वेरिफिकेशन के लिए जा सकते हो, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए सिक्स दिसंबर तक आपका रेस्पेक्टिव डिपार्टमेंट में। ओके, तो यहाँ पर हम देख लेते हैं फ्रेंड्स कितना कटअप रहा है डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम के लिए। बीएड प्रोग्राम का कैटेगरी वाइज कितना यहाँ पर कटअप रहा है, यहाँ पर हम चलिए बात करते हैं। ओके, तो इस पीडीएफ को आप डाउनलोड करना चाहते हो तो टेलीग्राम चैनल पे आपको शेयर कर दिए है, वहाँ पर आप ज्वाइन होकर डाउनलोड कर सकते हो। ओके, तो बीएड प्रोग्राम का यहाँ पर हम देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हो बैचलर ऑफ एजुकेशन। तो अनरिजर्व कैटेगरी का यहाँ पर हम देखें तो फ्रेंड्स जो कि अनरिजर्व कैटेगरी के लिए रहेगा 88.38 समथिंग यहाँ पर आपका कटअप रहा है। नेक्स्ट आपका रहेगा E W S. E W S में जो भी यहाँ पर आपका 88.34 समथिंग यहाँ पर आपका है, जो कि एक ही स्टूडेंट्स का यहाँ पर आपका एडमिशन हुआ है। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करें तो OBC non creamy layer candidates के लिए रहेगा 80.82 समथिंग यहाँ पर आपका है। ओके, नेक्स्ट आपका एससी कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए रहेगा 60.828 समथिंग यहाँ पर आपका है। एसटी कैटेगरी में यहाँ पर आप देख सकते हो कि 56.789 समथिंग यहाँ पर आपका रहेगा। ये बीएड प्रोग्राम का है। जो भी प्रोग्राम में आप अप्लाई किए हो यहाँ पर आप चेक कर सकते हो, इस पीडीएफ में सभी प्रोग्राम का यहाँ पर आपका दिया गया है दोस्तों। ओके, सो दोस्तों ये तो सब कुछ अपडेट जो कि यहाँ पर आपको पेमेंट भी करना होगा, जो कि फाइव दिसंबर इसका लास्ट डेट है एंड सिक्स दिसंबर तक यहाँ पर आप वेरिफिकेशन के लिए यूनिवर्सिटी में जा सकते हो आपका रेस्पेक्टिव डिपार्टमेंट में। Okay friends.